हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को केजीएमयू की जो bsc nursing की काउंसलिंग है उससे रिलेटेड जो है एक इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूँ। तो ये जो अपडेट है ये abvmu की ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी कुछ ही देर पहले जो है यहाँ पर मेंशन किया गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो abvmu की जब आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे तो उनका जो होम पेज है वहां पर एक नोटिस आ रहा है, bsc nursing seat matrix of session 2022-23 fill form click here, ठीक है। और उसके बाद नीचे डाउनलोड नोटिस का ऑप्शन है, वो नोटिस जो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है। तो बेसिकली ये स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, ये सारी जितने भी कॉलेज और अथॉरिटीज हैं उन सभी के लिए ये नोटिस जो है वो पब्लिश, पब्लिश किया गया है। लेकिन इससे जो है हमको काफी सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो अभी मिल जाएगी, ठीक है। वो मैं आपको बता रहा हूँ आगे किस तरीके से। तो, अ, ये जो, अ, फॉर्म फिल करने के लिए ये सब कॉलेज अथॉरिटीज के लिए, कॉलेजेस को अपना फॉर्म फिल करना है। पहले मैं आपको वो नोटिस दिखा देता हूँ, उस नोटिस में क्या मेंशन किया गया है, ठीक है। तो ये जो है नोटिस, अ, टेंथ ऑफ अगस्त को रिलीज किया गया था ऑफिशियली, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कार्यालय आदेश, अ, एक, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है एतद द्वारा अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश लखनऊ से संबद्ध समस्त नर्सिंग कॉलेजों को सूचित किया जाता है कि शैक्षिक सत्र 2022-23 में bsc nursing में प्रवेश हेतु काउंसलिंग महानिदेशक चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा यथाशीघ्र प्रारंभ होने वाली है तथा नर्सिंग कॉलेजों में स्वीकृत सीटें यानी कि परमिटेड सीट्स की सीट मैट्रिक्स समस्त विवरण सहित काउंसलिंग के लिए तत्काल उपलब्ध कराया जाना है। अतः माननीय कुलपति महोदय के निर्देशों के अनुक्रम में समस्त नर्सिंग कॉलेज से अपेक्षा की जाती है कि विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर उपलब्ध गूगल फॉर्म पर समस्त विवरण सहित सीट मैट्रिक्स की सूचना दिनांक 16 अगस्त 2022 के अपराह्न 3 बजे तक, अ, प्रत्येक दशा में उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, अन्यथा की दशा में संबंधित कॉलेज, अ, स्वयं उत्तरदायी होंगे, ठीक है। तो अब आप एक चीज ये समझ लो कि यहाँ पर जो है इन्होंने ये बोल दिया कि जितने भी कॉलेजेस हैं, ठीक है, जो कि आपकी एबीवीएम और, अ, केजीएमयू के अंडर आने हैं, तो उन सभी को ये बोला गया है कि उनको अपनी कॉलेज की सीट मैट्रिक्स जो है वो प्रोवाइड करनी होगी यूनिवर्सिटी को, ठीक है। ताकि उससे होगा ये कि जब, अ, सीट मैट्रिक्स उनके पास पहुंच जाएगी तो पहुंचने के बाद जो है वो पूरी एक कंप्लीट सीट मैट्रिक्स बनाएंगे जो स्टूडेंट्स को मिलेगी बाद में, ठीक है, ताकि वो स्टूडेंट जो है वो अपने कॉलेज, अ, उसके अकॉर्डिंग ही चूज कर पाएंगे। समझ आ गई बात। तो ये जो नोटिस है ये सारे कॉलेज अथॉरिटीज के लिए और उनको ये बोला गया है कि सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त, अ, दोपहर 3 बजे तक जो है उनको ऑनलाइन जो अभी मैंने आपको, अ, वो दिखाया था फॉर्म फिल करने का जो ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर, ठीक है, ये जो लिखा हुआ है bsc nursing seat matrix of session 2022-23 fill form click here, तो इस पे जैसे क्लिक करेंगे गूगल फॉर्म ओपन होके आ रहा है। तो कॉलेजेस जितने भी हैं उनको अपनी सीट मैट्रिक्स पीडीएफ फॉर्म में जो भी है वहां पर अपलोड करनी होगी उस गूगल फॉर्म में, ठीक है। तो वो सारा डेटा जब सारे कॉलेजेस के पास यूनिवर्सिटी के पास आ जाएगा तो यूनिवर्सिटी के आने के पास उसको कलेक्टिवली जो है वो आप सभी को प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। मतलब सारे कॉलेजेस एक एक करके अपना, अ, सीट मैट्रिक्स भेज देंगे, उनके पास कितनी सीट्स हैं, कितनी कैटेगरी की कितनी सीट्स हैं, ये सारी डिटेल्स वो भेज देंगे। तो वो जो डिटेल होगी वो सारी कंबाइन करके कलेक्ट करके जो है वो फिर से एक पीडीएफ या जो भी, एक्सेल फ़ाइल जो भी बनाते हैं वो तो वो जो कंप्लीट सीट मैट्रिक्स है, फिर वो आपको दी जाएगी ताकि फ्यूचर में जो है आप अपने कॉलेजेस के बारे में जो भी आपको प्रायोरिटी रखनी है वो आप उसके अकॉर्डिंग रख सकें। ठीक है? तो सिक्सटीन ऑफ़ अगस्त का जो है, यहाँ पर टाइम दिया गया है सारे ही कॉलेजेस को, यानी कि 16 तक तो अभी काउंसलिंग से रिलेटेड कोई नोटिस नहीं आएगा। अब 16 अगस्त तक अगर वो लोग जमा करते हैं तो आप ये मान सकते हो कि दो तीन दिन उनको भी सारा जो डेटा है उसको कलेक्ट करने में और उसको जो है अरेंज करने में इतना टाइम लग जाएगा। तो ये मान सकते हैं कि 20 तारीख के आसपास, यानी कि 20 अगस्त 2022 के आसपास जो है आपको काउंसलिंग से रिलेटेड नोटिस आ जाएगा। समझ आ गई बात कि आपकी काउंसलिंग जो है कब से स्टार्ट होने वाली है, उसकी सीट मैट्रिक्स क्योंकि सबसे पहले काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले जो है आपके पास सीट मैट्रिक्स आएगी, ठीक है? तो सीट मैट्रिक्स जो है वो 18 या 19 तक ही प्रिपेयर हो पाएगी तो 20 या 21 अगस्त के आसपास जो है आपके पास ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा काउंसलिंग का, ठीक है? तब आप जो है चेक कर पाओगे कि आपको जो है काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ठीक है? तो ये अभी तक का इंपॉर्टेंट अपडेट है केजीएमयू नर्सिंग से रिलेटेड। अब इसके बाद कोई और अपडेट आता है तो उसके बारे में भी जो है मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगा, ठीक है? अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज को ज़रूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। इससे रिलेटेड जो भी आगे अपडेट आएगा उसके बारे में भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूँगा। Okay, so thank you and have a nice day.